और यही है वो लोकेशन जहां पर लाव आजकर का वो सीन शूट हुआ था बट इस व्लोग में इसके लावा भी बहुत कुछ है सो लेट स्टार्ट सब्सक्राइब आजकर के लिए अच्छा प्लेस लग रहा है तो यहां पर बहुत अच्छा सा एक हैपनिंग सा प्लेस लग रहा है अभी हम यहीं गूप रहे हैं तो अच्छा से आप जग मंदिर के राउंड बॉटिंग कर सकते हैं लेकिन आपको अगर जग मंदिर जाना है तो आपको सीटी पैलस से ही लाइक बुकिंग करनी पड़ेगी उसके लिए बॉटिंग की और हम वापर शायद सवेरे जाएंगे दस से दो और अब यहां पर देखते हैं कुछ खास घूमने का हो जग मंदिर पर में एक सेपरेट वीडियो है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन मिल जाएगा या फिर आप इस आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं कर सकते हैं तो आप उट पे बाढ़े है इस ताइब और बहुत ही एंजोई कर लेए तो जो केमल राइड थी वो काफ़ी अलगी ठीडिड के साथ तोड़ी अनस्टेब ऌती इस ज्यादा लगी किस अब कैसी लगी मुझे मुझे तो बहुत ही जादा अच्छी लगी क्योंकि मुझे चाल्डन नहीं है तो पहले भी बूट की एपर आप में फर्स्स टाइम की थी तो इसलिए आपको जादा दूर्गा ये बात कैसे हुँँँआ हो तो अगर कैमरा हो तो अवाइड करना भाई बहुत ही जादा एंजॉइमेंट हो गया हमारा राइडिंग से है ये तो हो गया है अच्छा अच्छा लगा काफी अच्छा फील हो रहा है क्या है एपिए इसलिए अच्छा इसलिए पर बागवर की हवेली और काफी मिशा नहीं है तो साथ से आर का शोव तो तो हमें अब 8 सुन का मिला है और अगर आपको बागोर के हवेली का पूरा शो देखना है तो आप उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं वहाँ पर इसका भी लिंक दिया हुआ है और इसका लिंक उपर भी फ्लेश हो रहा है और यह वही लोकेशन है जो लव आज कर में दिखाई गई थी शायद गाना था जो उसके लिए गई ती यह वही लोकेशन है बस फरक इतना है कि वो दिन में शूट हुआ था और हम यहाँ पर रात पर मुझूद है और अब डिनर का टाइम था तो हम चलती अपना डिनर करने के लिए क्या वर थक है? आपेते ही आपाने कर दो है और ये व्लोग यहीं खतम होता है मेरी बीवी के डाट के साथ अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अगर कर दो झाल